हेलो फ्रेंड्स, आज हम लेकर के आए हैं आपके सामने जीव विज्ञान की एक नई वीडियो, जिसमें हमने जीव विज्ञान के बहुत सारे महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्नों को रखा है, जो आपकी आने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो कहीं मत जाइएगा, बने रहिएगा अंत तक और साथ साथ देते रहिएगा प्रश्नों के जवाब और अंत में बताइएगा कि आपने कितने प्रश्नों को सही किया है। दोस्तों, आज का हमारा पहला प्रश्न है कि जीव विज्ञान का पिता किसे कहा जाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है चार्ल्स डार्विन, दूसरा ऑप्शन है लीनियस, तीसरा ऑप्शन है अरस्तु, चौथा ऑप्शन है मेंडल। दोस्तों जल्दी से बताइए जीव विज्ञान का पिता किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है अरस्तु को। दोस्तों यहाँ पर याद रखिएगा कि यदि पूछे जीव विज्ञान का पिता तब भी अरस्तु, जीव विज्ञान के अंतर्गत यदि पूछ ले जंतु विज्ञान का पिता किसे कहा जाता है तब भी अरस्तु, और यदि पूछ ले कि वनस्पति विज्ञान का पिता किसे कहा जाता है तो याद रखिएगा वनस्पति विज्ञान का पिता कहा जाता है थियोफ्रास्टस को। तो पहले प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। प्रश्न नंबर दो पे चलते हैं। प्रश्न नंबर दो है, जीवन का भौतिक आधार क्या है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है जीन, दूसरा ऑप्शन है कोशिका, तीसरा ऑप्शन है माइटोकॉन्ड्रिया, चौथा ऑप्शन है जीव द्रव्य। तो दोस्तों जीवन का जो भौतिक आधार होता है उसे कहते हैं जीव द्रव्य, यानी कि ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर तीन पे चलते हैं। प्रश्न नंबर तीन है, सर्वप्रथम कोशिका का पता किसने लगाया था? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है स्लाइडेन, दूसरा ऑप्शन है रॉबर्ट हुक, तीसरा ऑप्शन है स्वान, चौथा ऑप्शन है डार्विन। तो दोस्तों सबसे पहले कोशिका का पता लगाया था रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी इसमें करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर चार पे चलते हैं। प्रश्न नंबर चार है कि कोशिका का शक्ति केंद्र किसे कहा जाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है माइटोकॉन्ड्रिया, दूसरा ऑप्शन है लाइसोसोम, तीसरा ऑप्शन है केंद्रक, चौथा ऑप्शन है कोशिका द्रव्य। तो दोस्तों आपको बता दें कि कोशिका का शक्ति केंद्र या बिजली घर कहते हैं माइटोकॉन्ड्रिया को। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर पाँच पे चलते हैं। प्रश्न नंबर पाँच है कि कौन सी रचना पादप कोशिका को जंतु कोशिका से विभेदित करती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है कोशिका भित्ति, दूसरा ऑप्शन है पर्णहरित, तीसरा ऑप्शन है सेंट्रियोल, चौथा ऑप्शन है ये सभी। तो दोस्तों आपको बता दें कि ये तीनों की तीनों संरचनाएं जो होती हैं वो पादप कोशिका और जंतु कोशिका उसको एक दूसरे से अलग करती है, इसलिए इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। प्रश्न नंबर छः, किस कोशिकांग को आत्महत्या की थैली कहते हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है राइबोसोम, दूसरा ऑप्शन है लाइसोसोम, तीसरा ऑप्शन है रिक्तिका, चौथा ऑप्शन है सेंट्रोसोम। तो दोस्तों किस कोशिकांग को आत्महत्या की थैली कहा जाता है उसका नाम बताइए। उसका नाम होगा lysosome. Option number B correct हो जाएगा। प्रश्न नंबर सात है कि डीएनए की द्विगुणित कुंडलित अवस्था का किसने पता लगाया था? यानी कि जो डीएनए का डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर या मॉडल होता है उसका पता किसने लगाया था? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है वाटसन एवं क्रिक, दूसरा ऑप्शन है स्लाइडेन एवं श्वान, तीसरा ऑप्शन है रॉबर्ट हुक, चौथा ऑप्शन है ग्रेगर मेंडल। तो दोस्तों आपको बता दें कि डीएनए की डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर या मॉडल का पता लगाया था वॉटसन एवं क्रिक ने। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर आठ पे चलते हैं। प्रश्न नंबर आठ है, डीएनए का मुख्य कार्य क्या है? पहला ऑप्शन है प्रोटीन संश्लेषण, दूसरा ऑप्शन है कोशिकीय श्वसन, तीसरा ऑप्शन है कोशिकीय परिवहन, चौथा ऑप्शन है आनुवंशिक क्रियाओं का संचालन। तो दोस्तों डीएनए का प्रमुख कार्य होता है आनुवंशिक क्रियाओं का संचालन, अर्थात आनुवंशिक लक्षणों को पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित करना डीएनए का एक महत्वपूर्ण कार्य है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। आरएनए पाया जाता है, चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है कोशिका भित्ति में, दूसरा ऑप्शन है माइटोकॉन्ड्रिया में, तीसरा ऑप्शन है कोशिका द्रव्य में, चौथा ऑप्शन है राइबोसोम में। तो दोस्तों आरएनए कहाँ पाया जाता है? आरएनए पाया जाता है कोशिका द्रव में, इसलिए ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर दस पे चलते हैं। प्रश्न नंबर दस है, आनुवंशिकी का पिता किसे कहा जाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है लैमार्क, दूसरा ऑप्शन है डार्विन, तीसरा ऑप्शन है मेंडल, चौथा ऑप्शन है अरस्तु। तो दोस्तों आनुवंशिकी का पिता किसने कहा जाता है? आनुवंशिकी का पिता कहा जाता है मेंडल को। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर ग्यारह पे चलते हैं। प्रश्न नंबर ग्यारह है कि मनुष्य में गुणसूत्रों की कुल कितनी संख्या होती है? चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है छियालीस, दूसरा ऑप्शन है सैंतालीस, तीसरा ऑप्शन है छप्पन, चौथा ऑप्शन है सत्तावन। दोस्तों जल्दी से बताइए मनुष्य में गुणसूत्रों की कितनी संख्या होती है? तो मनुष्य में गुणसूत्र की संख्या होती है छियालीस। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर बारह है, मनुष्य में होने वाले आनुवंशिक रोग कौन से हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है वर्णांधता, दूसरा ऑप्शन है हीमोफीलिया, तीसरा ऑप्शन है टर्नर सिंड्रोम, चौथा ऑप्शन है ये सभी। तो दोस्तों वर्णांधता, हीमोफीलिया और टर्नर सिंड्रोम ये कैसे रोग हैं? ये अनुवांशिक रोग के अंतर्गत आते हैं, इसलिए इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। प्रश्न नंबर तेरह है, लड़का पैदा होगा जब। चार ऑप्शन दिए गए हैं, एक्स एक्स गुणसूत्र होंगे, दूसरा ऑप्शन है वाई वाई गुणसूत्र होंगे, तीसरा ऑप्शन है एक्स वाई गुणसूत्र होंगे, चौथा ऑप्शन है एक्स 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 गुणसूत्र होंगे। तो बताइए कि गर्भाधान करते समय वह कौन सा जोड़ा होगा गुणसूत्रों का कि जब लड़का पैदा होगा? तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें सी सही, यानी कि एक्स वाई गुणसूत्र होंगे तब क्या पैदा होगा, संतान कैसी होगी, संतान नर होगी। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा तेरहवें का आंसर। प्रश्न नंबर चौदह पे चलते हैं। प्रश्न नंबर चौदह है, हीमोफीलिया रोग से ग्रसित व्यक्ति में लक्षण दिखाई देते हैं। अर्थात जिस व्यक्ति को हीमोफीलिया हो जाएगा उसके अंदर कैसे लक्षण दिखाई देंगे। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है आयरन की कमी हो जाती है, दूसरा ऑप्शन रक्त का बहना बंद नहीं होता, तीसरा ऑप्शन है रक्त बनता ही नहीं, चौथा ऑप्शन है रक्त में श्वेत रक्त कण मृत हो जाते हैं। तो दोस्तों जिस व्यक्ति को हीमोफीलिया रोग होता है उसमें रक्त का बहना बंद नहीं होता, इसलिए ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर पंद्रह है, जीन के बारे में कौन सा कथन सत्य है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है यह डीएनए की एक क्रियात्मक इकाई है, दूसरा ऑप्शन है यह आनुवांशिकी की क्रियात्मक इकाई है, तीसरा ऑप्शन है यह गुणसूत्र पर उपस्थित रहता है, चौथा ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो दोस्तों जल्दी से बताइए पंद्रहवें का आंसर, जीन के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए जीन के बारे में तीनों कथन सत्य हैं, इसलिए इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। प्रश्न पंद्रह पे सोलह पे चलते हैं। प्रश्न सोलह है, जीन का सर्वप्रथम कृत्रिम संश्लेषण किसने किया था? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है जगजीत जगदीश चंद्र बोस, दूसरा ऑप्शन है वाटसन, तीसरा ऑप्शन है हरगोविंद खुराना, चौथा ऑप्शन है रॉबर्ट ब्राउन। तो दोस्तों जल्दी से बताइए इसका राइट ऑप्शन कि जीन का कृत्रिम संश्लेषण किसने किया था? तो जीन का कृत्रिम संश्लेषण किया था हरगोविंद खुराना ने। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर सत्रह पे चलते हैं। प्रश्न नंबर सत्रह है, प्राकृतिक चयन के सिद्धांत का प्रतिपादक का नाम क्या था? अर्थात उस साइंटिस्ट का नाम बताइए जिसने प्राकृतिक चयन का सिद्धांत दिया था। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है चार्ल्स डार्विन, दूसरा ऑप्शन है लैमार्क, तीसरा ऑप्शन है अरस्तु, चौथा ऑप्शन है हरगोविंद खुराना। तो दोस्तों प्राकृतिक चयन का सिद्धांत दिया था डार्विन ने, इसलिए ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर अट्ठारह है, आनुवांशिक संबंधी प्रयोग के लिए मेंडल ने किस पौधे का चुनाव किया था? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है मटर, दूसरा ऑप्शन है डहेलिया, तीसरा ऑप्शन है सरसों, चौथा ऑप्शन है गेहूं। तो दोस्तों आनुवांशिक संबंधी चुनाव के लिए मेंडल ने मटर के पौधे का चुनाव किया था। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर नेक्स्ट है, एक वर्णांध व्यक्ति में किस रंग की पहचान नहीं होती? अर्थात यदि कोई व्यक्ति वर्णांधता या कलर ब्लाइंडनेस से ग्रसित है तो वह किस रंग की पहचान नहीं कर पाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है लाल व पीला, दूसरा ऑप्शन है हरा व पीला, तीसरा ऑप्शन है लाल व नीला, चौथा ऑप्शन है लाल व हरा। तो दोस्तों जल्दी से आंसर बताइए। तो आंसर होगा इसमें लाल व हरा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा।
प्रश्न नंबर बीस है, किस संघ के जंतुओं को जीव द्रव्य के स्तर पर गठित जंतु कहा जाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है प्रोटोजोआ, दूसरा ऑप्शन है पोरीफेरा, तीसरा ऑप्शन है सिलेंट्रेटा, चौथा ऑप्शन है आर्थ्रोपोडा। तो दोस्तों वह कौन सा संघ है जिसके जंतु केवल जीव द्रव्य के स्तर पर गठित रहते हैं? दोस्तों वह संघ होगा प्रोटोजोआ। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर इक्कीस है, एक कोशिकीय जंतु अमीबा एवं यूग्लीना को किस संघ में रखा गया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है पोरीफेरा, दूसरा ऑप्शन है सीलेंट्रेटा, तीसरा ऑप्शन है एम्फीबिया, चौथा ऑप्शन है प्रोटोजोआ। तो दोस्तों एक कोशिकीय जो जंतु है अमीबा व यूग्लीना, उसे रखा गया है प्रोटोजोआ के अंतर्गत, यानी कि ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर बाईस है, मेंढक में श्वसन किस अंग द्वारा होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है त्वचा, दूसरा ऑप्शन है क्लोमो, तीसरा ऑप्शन है फेफड़ों, चौथा ऑप्शन है इन तीनों में। तो दोस्तों जल्दी बताइए कि मेंढक में श्वसन किस अंग के द्वारा होता है? तो दोस्तों मेंढक श्वसन करता है इन तीनों के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर तेईस पे चलते हैं। प्रश्न नंबर तेईस है, वास्तविक मछली कौन सी है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है स्टारफिश, दूसरा ऑप्शन है बीटल ब्रिटल स्टार, तीसरा ऑप्शन है हिप्पोकैम्पस, चौथा ऑप्शन है सी ककम्बर। जल्दी से बताइए कि वास्तविक मछली कौन सी है? तो वास्तविक मछली होती है हिप्पोकैम्पस, यानी कि इन चारों में वास्तविक मछली कौन सी है? Hippocampus. Option number C correct हो जाएगा। प्रश्न नंबर चौबीस है, मेंढक किस वर्ग का जंतु है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है पहला ऑप्शन है ओस्टिकथीस, दूसरा ऑप्शन है एम्फीबिया, तीसरा ऑप्शन है सरीसृप, चौथा ऑप्शन है कॉन्ड्रिक्थीस। दोस्तों जल्दी से बताइए मेंढक किस वर्ग का जंतु है? तो मेंढक वर्ग का जंतु है amphibia. Option number B correct हो जाएगा। प्रश्न नंबर पच्चीस पे चलते हैं। प्रश्न नंबर पच्चीस है, स्तनियों का हृदय कितने कोष्ठकों का होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है दो, दूसरा ऑप्शन है तीन, तीसरा ऑप्शन है चार, चौथा ऑप्शन है पाँच। तो दोस्तों स्तनधारियों का हृदय चार कोष्ठकों का होता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर छब्बीस है, स्तनधारी वर्ग में रक्त का सबसे अधिक तापमान किस जंतु में पाया जाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है भैंस, दूसरा ऑप्शन है बकरी, तीसरा ऑप्शन है मनुष्य, चौथा ऑप्शन है व्हेल। तो दोस्तों स्तनधारी जो वर्ग होता है उसमें सबसे अधिक जो तापमान होता है वह होता है बकरी का, यानी कि इन चारों में किसका होता है? बकरी का। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर सत्ताईस है, मछलियाँ किस अंग से सांस लेती हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला है नाक, दूसरा है त्वचा, तीसरा है गिल, चौथा है मुंह। तो दोस्तों जल्दी से बताइए कि पक्षियाँ मछलियाँ किस अंग से सांस लेती हैं? तो मछलियाँ सांस लेती हैं गिल के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर 28 है, सबसे बड़ा स्तनधारी का नाम क्या है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है हाथी, दूसरा ऑप्शन है डॉल्फिन, तीसरा ऑप्शन है मनुष्य, चौथा ऑप्शन है ब्लू व्हेल। दोस्तों सबसे बड़ा स्तनधारी का नाम होता है blue whale. Option number D correct हो जाएगा। प्रश्न नंबर 29 है, विश्व का सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है एमू, दूसरा ऑप्शन है कीवी, तीसरा ऑप्शन है हमिंग बर्ड, चौथा ऑप्शन है गोरैया। तो दोस्तों विश्व का सबसे छोटा पक्षी है humming bird. Option number C correct हो जाएगा। प्रश्न नंबर 30 है, कशेरुक जंतु के शरीर का सबसे कठोर भाग होता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है इनेमल, दूसरा ऑप्शन है दांत, तीसरा ऑप्शन है जांघ की हड्डी, चौथा ऑप्शन है कलाई की हड्डी। तो दोस्तों जल्दी से बताइए कि कशेरुक जो जंतु होते हैं उनके शरीर का सबसे कठोर भाग कौन सा होता है? उसका नाम होता है enamel. Option number A correct हो जाएगा, इनेमल। नेक्स्ट प्रश्न, व्हेल में श्वसन किस अंग में होता है? पहला ऑप्शन है गिल, दूसरा ऑप्शन है त्वचा, तीसरा ऑप्शन है फेफड़ा, चौथा ऑप्शन है मुंह। तो दोस्तों जल्दी से बताइए व्हेल में श्वसन किस अंग के द्वारा होता है? तो राइट ऑप्शन हो जाएगा फेफड़ा। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर बत्तीस है, आधुनिक मानव को जंतुओं के किस वर्ग में रखा गया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है सीटी भीमा, दूसरा ऑप्शन है कॉर्निवेरा, तीसरा ऑप्शन है प्राइमेट्स, चौथा ऑप्शन है इंसेक्टिवोरा। जल्दी से बताइए आधुनिक मानव को जंतु के किस वर्ग में रखा गया है? उस वर्ग का नाम है primates. Option number C correct हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, ऊतकों के अध्ययन संबंधी विज्ञान को क्या कहा जाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है साइटोलॉजी, दूसरा ऑप्शन है मॉर्फोलॉजी, तीसरा ऑप्शन है हिस्टोलॉजी, चौथा ऑप्शन है एनाटो एनाटोमी। तो दोस्तों जल्दी से बताइए ऊतकों के अध्ययन संबंधी विज्ञान को क्या कहते हैं? उस विज्ञान का नाम है histology. Option number C correct हो जाएगा। प्रश्न नंबर चौंतीस पे चलते हैं। प्रश्न नंबर चौंतीस है, कोशिकाओं के समूह को क्या कहा जाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है ऊतक, दूसरा ऑप्शन है अंग, तीसरा ऑप्शन है अंगतंत्र, चौथा ऑप्शन है कोई नहीं। दोस्तों कोशिकाओं के समूह को कहा जाता है ऊतक। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा।
प्रश्न नंबर पैंतीस, पुनरुत्पादक की क्षमता किस प्रकार के ऊतकों में होती है या सर्वाधिक होती है? पहला ऑप्शन है संयोजी ऊतक, दूसरा ऑप्शन है पेशीय ऊतक, तीसरा ऑप्शन है तंत्रिकीय ऊतक, चौथा ऑप्शन है उपकला ऊतक। तो दोस्तों जल्दी से बताइए राइट ऑप्शन क्या होगा इसका, कि पुनरुत्पादन की क्षमता किस प्रकार के ऊतकों में सर्वाधिक होती है? राइट ऑप्शन हो जाएगा उपकला ऊतक। प्रश्न नंबर छत्तीस पे चलते हैं। प्रश्न नंबर छत्तीस है कि शरीर में सभी ऐच्छिक तथा अनैच्छिक क्रियाओं को नियंत्रित करने वाला कौन सा ऊतक है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है पेशीय ऊतक, दूसरा ऑप्शन है संयोजी ऊतक, तीसरा ऑप्शन है तंत्रिका ऊतक, चौथा ऑप्शन है उपकला ऊतक। दोस्तों शरीर में ऐच्छिक एवं अनैच्छिक क्रियाओं को नियंत्रित करने वाला कौन सा ऊतक होता है? उसका नाम है तंत्रिका ऊतक। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर सैंतीस पे चलते हैं। प्रश्न नंबर सैंतीस है, रक्त किस प्रकार का ऊतक है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है पेशीय ऊतक, दूसरा ऑप्शन है संयोजी ऊतक, तीसरा ऑप्शन है तंत्रिका ऊतक, चौथा ऑप्शन है उपकला ऊतक। तो दोस्तों याद रखिएगा कि रक्त एक संयोजी ऊतक होता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर अड़तीस है, अरेखित पेशी ऊतक कहाँ पाए जाते हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन हृदय, दूसरा ऑप्शन है आमाशय, तीसरा ऑप्शन है आहार नाल, चौथा ऑप्शन है त्वचा। तो दोस्तों याद रखिएगा अरेखित पेशी ऊतक पाए जाते हैं आमाशय में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर उनतालीस है, संयोजी ऊतक के उदाहरण हैं। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है लिम्फ, दूसरा ऑप्शन है हड्डियां, तीसरा ऑप्शन है प्रोटीन, चौथा ऑप्शन है ये सभी। तो दोस्तों याद रखिएगा कि ये सभी संयोजी ऊतक के उदाहरण होते हैं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर चालीस है, संकुचनशील ऊतक के नाम से जाना जाता है, यानी कि इनमें से कौन संकुचनशील ऊतक के नाम से जाना जाता है? चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है संयोजी ऊतक, दूसरा ऑप्शन है रेखित ऊतक, तीसरा ऑप्शन है तंत्रिका ऊतक, चौथा ऑप्शन है पेशी ऊतक। तो दोस्तों जो पेशी ऊतक होता है उसे अपन किस नाम से जानते हैं? संकुचनशील ऊतक के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर इकतालीस है, चेतना ऊतक किस प्रकार के ऊतक को कहा जाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है उपकला, दूसरा ऑप्शन है तंत्रिका, तीसरा ऑप्शन है पेशीय, चौथा ऑप्शन है ये सभी। तो दोस्तों याद रखिएगा कि चेतना ऊतक कहा जाता है तंत्रिका ऊतक को। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर बयालीस है, हीमोग्लोबिन पाया जाता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है श्वेत रक्त कण में, दूसरा ऑप्शन है लाल रक्त कण में, तीसरा ऑप्शन है लसिका में, चौथा ऑप्शन है ए व बे दोनों में। तो दोस्तों जल्दी से बताइए कि हीमोग्लोबिन कहाँ पाया जाता है? हीमोग्लोबिन पाया जाता है लाल रक्त कणिकाओं में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा।
प्रश्न नंबर तैंतालीस है, किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है थायराइड ग्रंथि, दूसरा ऑप्शन है पैराथायरॉयड ग्रंथि, तीसरा ऑप्शन है पिट्यूटरी ग्रंथि, चौथा ऑप्शन है एड्रीनल ग्रंथि। तो दोस्तों जल्दी से बताइए कि किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहते हैं? तो मास्टर ग्रंथि कहते हैं पिट्यूटरी ग्रंथि को। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न नंबर चवालीस है, मानव शरीर में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है 204, दूसरा ऑप्शन है 206, तीसरा ऑप्शन है 106, दूसरा ऑप्शन है 209। तो मानव शरीर में हड्डियों की संख्या होती है 206। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की एक बहुविकल्पीय प्रश्नों पर आधारित एक वीडियो। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और यदि आप लोग वीडियो देखते हुए देखते यहाँ तक पहुँच गए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा और जितना अधिक हो सके अपने दोस्तों को वीडियो शेयर कीजिएगा। और दोस्तों वीडियो के बारे में आपकी जो भी राय है आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय दे सकते हो। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।